नमस्कार, मैं रवि कुमार मिश्रा, आप देख रहे हैं News18. मैं मौजूद हूं इस वक्त सिंघू बॉर्डर पर और आप देख सकते हैं कि मेरे ठीक पीछे ये रास्ता सीधा जा रहा है shambhu border पर, जहां पर किसान बैठे हुए हैं। तकरीबन 200 किलोमीटर का ये रास्ता है। मगर सवाल यहाँ ये खड़ा होता है कि क्या किसान दिल्ली पहुंचेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो इंतज़ाम हैं वो इतने तगड़े हैं कि आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर दिल्ली पुलिस, रैपिड एक्शन फोर्स की हैवी डिप्लॉयमेंट यहाँ पर हो रखी है। तमाम जवानों को यहाँ पर मुस्तैद किया गया है ताकि किसान यहाँ से दिल्ली की ओर ना बढ़ सकें, क्योंकि जिस तरीके से किसानों ने आह्वान किया है कि उन्हें दिल्ली पहुंचना है और केंद्र सरकार से जो मांगे किसान मांग रहे हैं उनको लेकर ये प्रोटेस्ट किसान कर रहे हैं और लगातार केंद्र सरकार के मंत्री किसानों से बातचीत कर रहे हैं। और इसी मद्देनज़र आज एक अहम बैठक किसानों के साथ केंद्र सरकार के मंत्रियों की है। मगर क्या किसान मानेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि इन सवालों पे ही सब कुछ टिका हुआ है, निर्भर है, क्योंकि ये रास्ता पूरी तरीके से बाधित है और यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनको आवाजाही करने में काफ़ी दिक्कत और मशक्क़त का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उनको भी अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कई ज़रूरी काम हैं जो उनको करने होते हैं। उन्हें अपनी नौकरी पे जाना है, दुकान पे जाना है, रिश्तेदारों से मिलना है, तमाम चीज़ें हैं जो उन्हें करनी होती हैं, मगर रास्ता बाधित है जिसके कारण वो असमर्थ हैं अपने रोज़मर्रा के कामों को करने में। ऐसे में वो प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं कि उनके लिए कोई रास्ता निकाला जाए ताकि वो यहाँ से अपने कामों पर जा सके, क्योंकि उनके जो व्हीकल्स हैं वो वहीं से यू टर्न हो जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि सड़क के उस पार जो व्हीकल्स हैं वो यू टर्न होने पर मजबूर हैं, क्योंकि वो आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि यहाँ पर रुकावट है और रुकावट के लिए खेद है। क्योंकि प्रशासन द्वारा यहाँ पर तमाम तैयारियां की गई हैं, क्योंकि किसान यहाँ पर आ सकते हैं, क्योंकि अगर उनकी मांगें पूरी नहीं होती तो वो दिल्ली की ओर आगे बढ़ेंगे और उनको सामना करना पड़ेगा प्रशासन का, जो मुस्तैद है इस हाईवे पे। एन एच 44, नेशनल हाईवे 44 पे मैं मौजूद हूँ और सुरक्षा यहाँ पर इतनी पुख्ता है क्योंकि यहाँ से किसानों को आगे बढ़ना मुश्किल नज़र आता है, क्योंकि ये रास्ता दिक्कत और मशक्क़त से भरा हुआ है। तमाम बैरिकेडिंग यहाँ पे की गई हैं, सीमेंट के पिलर्स यहाँ पे लगाए गए हैं, कटीली तारें यहाँ पे लगाई गई हैं, क्योंकि किसान आगे बढ़ना चाहेंगे तो उनको इन रुकावटों का सामना करना पड़ेगा। और ये वही इलाका है जहां पर हमने Kisan Andolan देखा, तमाम लोग यहीं पर बैठे हुए थे, इसलिए ये वो अहम कड़ी है जो दिल्ली की ओर जाती है। इसीलिए प्रशासन यहाँ पर मुस्तैद है ताकि किसान यहाँ से आगे ना बढ़ सके। बहरहाल सब कुछ निर्भर करता है आज की बैठक पर। केंद्र सरकार के मंत्री पहुंच रहे हैं, किसानों के साथ बैठक होगी और शाम को ये बैठक होनी है। देखना दिलचस्प होगा कि क्या कोई निर्णायक कदम इस बैठक से निकलकर सामने आता है। नई दिल्ली से कैमरामैन चंदन पटवाल के साथ मैं रवि मिश्रा, News18.